हेलो एवरीवन, दोस्तों क्या हाल चाल है? दोस्तों आज हम लोग शुरू करेंगे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक, और यकीन मानिए इतना इजी टॉपिक है, आपने बचपन में भी पढ़ रखा है। कब? जब आप छोटे छोटे थे ना, जब कोई भी ओले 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 करके चला जाता था, तब की बात है, ठीक है ना सर? हमें कैसे याद होगा, मैं अभी याद दिलाऊंगा आपको। तो आज दोस्तों हम लोग शुरू करने वाले हैं, टॉपिक का नाम है इंडाइसेस या इंडिसेस। सर ये इंडाइसेस क्या होता है? इंडाइसेस की बात करें तो बेटा इंडाइसेस का मतलब basically it is a plural word. ये एक प्लूरल वर्ड है, किसका? इंडेक्स का। ये इंडेक्स का प्लूरल वर्ड है, ठीक है ना। इंडाइसेस का मतलब बेसिकली पावर या एक्सपोनेंट या डिग्री से होता है ऑफ एनी क्वांटिटी। किसी भी क्वांटिटी की पावर या एक्सपोनेंट या डिग्री को हम इंडाइसेस बोलते हैं। अगर एक से ज्यादा है तो इंडाइसेस कहलाएगा। अब सर ये पावर का मतलब क्या होता है? भाई कहीं लिखा हुआ है जैसे टू की पावर थ्री। अब अगर इस टू की पावर थ्री की बात करें तो इसका मतलब क्या है? ये क्या कहना चाहता है? ये ये कहना चाहता है कि साहब टू मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? Three times. टू मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? Three times. और अगर कहीं लिखा हुआ है टू इंटू थ्री, तो सर इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है टू ऐड होगा कितने टाइम्स? Three times. तो देखिए ये अलग चीज है, ये अलग चीज है। टू मल्टीप्लाई बाय थ्री का मतलब हो गया टू को ऐड करेंगे थ्री टाइम्स, और टू की पावर थ्री का मतलब हो गया टू मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? Three times. दो अलग अलग बातें हैं। मतलब अगर कहीं लिखा हुआ है ए इंटू बी, इसका मतलब हुआ ए ऐड होगा कितने टाइम्स? बी टाइम्स। और अगर कहीं लिखा हुआ है A to the power B, मतलब ए मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? B times. बात समझ में आ गई? ये दो अलग अलग बातें हैं, ठीक है ना। तो जहां कहीं भी हम किसी भी क्वांटिटी की पावर्स को सॉल्व करना सीखते हैं, उस मेथड को दोस्तों हम लोग बोलते हैं इंडाइसेस या इंडिसेस।
ठीक है ना। तो indices is a very good topic. आपने बचपन में पढ़ा था सर, कैसे बचपन में पढ़ा था सर? क्या होता था, छोटी छोटी, जब आप छोटे छोटे थे कोई भी ओले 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 करके चला जाता था, तब की बात कर रहे हैं। तो क्या होता था, two multiply by two multiply by two multiply by two multiply by, और यहाँ टू लिखा होता था और यहाँ डैश लिखा होता था। अब टीचर कहता था बेटा फिल इन द ब्लैंक्स, तो हम टीचर सिखाते थे क्या, बेटा इसे काउंट करो और लिख दो। हम भी शुरू हो जाते थे one two three four five six, और यहां लिख देते थे सिक्स। बिल्कुल सही बात है। मतलब हमने ये जो करा कैलकुलेशन, ये किसका करा, ये पावर्स का कैलकुलेशन करा, क्योंकि टू मल्टीप्लाई हो रहा है सिक्स टाइम, तो इसलिए इसे नाम देंगे टू की power six, two to the power six. मतलब अगर कहीं लिखा हुआ है a to the power B, तो ये कहलाएगा बेटा बेस, और ये कहलाएगी इसकी पावर या एक्सपोनेंट या डिग्री, तीनों में से कुछ भी कह सकते हैं। इसको कहेंगे base A to the power B. क्या पढ़ेंगे इसे? Base A to the power B. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ ए मल्टीप्लाई होगा कितने times? B times. A multiply होगा कितने टाइम्स? B times. बात समझ में आ गई या नहीं आई? क्लियर हो गई बात? चलिए अब हम लोग बात करते हैं दोस्तों इसमें कुछ बेसिक फंडामेंटल फॉर्मुलेस की। हालांकि फॉर्मूले नाम की कोई चीज नहीं होती, ये बात तो आप भी जानते हैं। कोई चीज कहां से आई इसके बारे में अगर हमें पता है तो, तो फिर कोई टेंशन ही नहीं है। तो फंडामेंटल फॉर्मुलेज ऑफ इंडाइसेस, पहला फॉर्मूला। सर पहले फॉर्मूले की बात करें, फॉर्मूला होता क्या? कुछ नहीं होता सर फॉर्मूला, फॉर्मूला नाम की चीज ही नहीं होती। बिल्कुल दिमाग से फितूर निकाल दीजिएगा कि फॉर्मूले नाम की कोई चीज होती भी है। अब कहीं लिखा हुआ है a to the power m, पहले तो मुझे इस a to the power m का मतलब बताइए, मतलब पूछ रहा हूं। इसका मतलब हुआ ए मल्टीप्लाई होगा कितने times? M times. A multiply होगा कितने टाइम्स? M times. अच्छा मैंने लिख दिया into a to the power n, माने इस a to the power n का मतलब क्या हुआ? ए मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? एन टाइम्स। तो अगर मैं देखूं तो टोटल ए मल्टीप्लाई हो गया कितने times? M plus N times.
तो टोटल ए कितनी बार मल्टीप्लाई हो गया? एम प्लस एन टाइम्स। जैसे फॉर एग्जांपल भाई अगर मैं कहूं टू की पावर थ्री इंटू टू की पावर फोर, ये लिखा हुआ है, इसका मतलब हुआ टू मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? थ्री टाइम्स। इसका मतलब हुआ टू मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? फोर टाइम्स। तो टोटल टू मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? सेवन टाइम्स। कैसे, जरा देखिए, हमने क्या करा, टू मल्टीप्लाई होगा थ्री टाइम्स, ये लिख दिया, ये मल्टीप्लाई का साइन अगेन, टू मल्टीप्लाई होगा फोर टाइम्स। तो जरा देखिए टोटल टू कितने टाइम्स मल्टीप्लाई हो गया? सेवन टाइम्स। मतलब कहने का ये हुआ कि अगर कोई दो नंबर मल्टीप्लाई में है जिनका बेस सेम है तो उनका उस कंडीशन में हम दोनों की पावर को क्या कर देंगे? ऐड कर देंगे। भाई अगर यहां मल्टीप्लाई की जगह मान लीजिए प्लस होता तो क्या कुछ होता? भाई देखिए ना क्या करते हैं आप, टू मल्टीप्लाई होगा three times plus two multiply होगा फोर टाइम्स। क्या इस कंडीशन में ये दोनों पावर ऐड हो सकती है? नहीं हो सकती है सर, माइनस में भी नहीं होगा। बात समझ में आ गई, क्लियर हो गई बात। तो अगर कोई दो चीजें मल्टीप्लाई है और बेस सेम है, अच्छा हाँ बेस सेम है तो क्या होगा सर, बेस डिफरेंट हुआ तो क्या होगा? मान लीजिए मैं लिख दूं टू की पावर थ्री इंटू फाइव की पावर फोर, ये लिखा हुआ है, टू की पावर थ्री इंटू फाइव की पावर फोर, इसका मतलब क्या होगा? टू मल्टीप्लाई होगा कितने times? Three times, into five multiply होगा कितने टाइम्स? फोर टाइम्स। तो इसका तो कुछ हो ही नहीं सकता ना। अब ऐसे थोड़ा लिख देंगे टेन की पावर सेवन या टू की पावर सेवन या फाइव की पावर सेवन, इसमें कुछ नहीं हो सकता। मतलब दो क्वांटिटी अगर मल्टीप्लाई में है जिनका बेस सेम है तब जाके ये पावर क्या हो जाएंगी? ऐड हो जाएंगी। क्यों हो जाएंगी ये रीजन समझ में आ गया होगा आपको, बात समझ में आ गई। दूसरी बात बिल्कुल सेम है, ये कहता है कि अगर कोई दो चीजें मल्टीप्लाई की जगह डिवाइड में है तब क्या करेंगे? तब पावर सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी। माने a to the power m upon a to the power n is equals to a to the power क्या हो जाएगा? M minus n is equals to क्या हो जाएगा? ए टू दी पावर क्या हो जाएगा? एम माइनस एन। माने अगर कोई दो चीजें मल्टीप्लाई में थी तो और जिनका बेस क्या था? सेम था, तो पावर क्या कर रहे थे? ऐड कर रहे थे। दो चीजें डिवाइड में जिनका बेस क्या है? सेम है, तो पावर क्या करेंगे? सब्ट्रैक्ट करेंगे। बात समझ में आ गई। जैसे, जैसे अगर मैं कहूं टू की पावर फाइव अपॉन टू की पावर टू, अब बेस सेम है सर, टू की पावर फाइव का मतलब क्या हो गया? टू मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स?
5 टाइम्स। यहां 2 मल्टीप्लाई हो रहा है कितने टाइम्स? 2 टाइम्स, तो 2 टाइम्स में कैंसिल हो गया। अब कितना रह गया? 2 की पावर 3 रह गया। बात एक ही है, आप चाहे तो इसे डायरेक्ट भी कर सकते हैं, 2 की power 5 minus 2 that is equal to 2 की पावर 3। बात एक ही होती। मतलब अगर कोई दो चीज, मैं बार बार बोल रहा हूं, कोई दो चीजें मल्टीप्लाई में है और जिनका बेस सेम है तो तो पावर ऐड हो जाएंगी, और कोई दो चीजें डिवाइड में है जिनका बेस सेम है तो पावर क्या हो जाएंगी? सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी। बात क्लियर हो गई। तीसरा, a to the power m upon a to the power n। कोई दो चीजें, सॉरी तीसरा, गलती से दोबारा कहते हैं ना, भावनाओं में बह गए, हो जाता है कभी कभी यार, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये कहता है कि a to the power m to the whole power n, माने पावर के ऊपर पावर। अगर पावर के ऊपर पावर होगी तो क्या करेंगे सर? कुछ नहीं, पावर की मल्टीप्लाई कर दीजिए, माने a to the power m n. Sir ये कैसे हुआ? सर इसका मतलब क्या हुआ? मैं आपसे पूछ रहा हूं, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ ए मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? एम टाइम्स, और जो भी निकल के आएगा उसको मल्टीप्लाई करेंगे कितने टाइम्स? एन टाइम्स। तो टोटल ए मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? एम एन टाइम्स, ठीक है ना। जैसे मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूं तो शायद आपको ज्यादा समझ में आए। मैंने लिखा 2 की पावर 3 की पावर 2, ये लिखा, माने 2 मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? 3 टाइम्स, 2 इंटू 2 इंटू 2 की पावर 2। अब इसको मल्टीप्लाई करना है कितने टाइम्स? इस पूरे को मल्टीप्लाई करना है कितने टाइम्स? 2 टाइम्स, एक बार और दो बार, माने टोटल 2 मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? 6 टाइम। तो सीधे सीधे हम 3 2 या 6 क्यों नहीं लिख देते? तो ये फॉर्मूले नहीं है, ये फॉर्मूले नहीं है, ये कॉन्सेप्ट है। समझ में आ रही है बात? क्लियर हो गई बात? कॉन्सेप्ट नंबर फर्स्ट, कि अगर कोई दो चीजें मल्टीप्लाई होंगी और जिसका बेस सेम होगा तो पावर ऐड होंगी, दो चीजें डिवाइड में होंगी, बेस सेम होगा, पावर सब्ट्रैक्ट होगी, पावर के ऊपर पावर होगा तो पावर की मल्टीप्लाई होगी। फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल और लेके चलते हैं। जैसे लिखा हुआ है 2 की पावर 3 की पावर 2 की पावर 5 की पावर 1 बाय 6 की पावर 1 बाय 10। ये पूछ रहा है बताओ इसकी वैल्यू क्या आएगी। अब पावर के ऊपर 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 पावर चलती जा रही है, तो सभी पावर की क्या हो जाएगी? मल्टीप्लाई हो जाएगी। मतलब ये क्या हो जाएगा? 2 की पावर 3 इंटू 2 इंटू 5, 3 2 जा 6, 5 जा 30, Thirty into one by six into one by ten, ये थ्री से कट गया, टू से कट गया, माने टू की पावर कितना आ गया, वन बाई टू। बात समझ में आ गई, क्लियर हो गई बात। तो ये याद रखिएगा बेटा जी, अब जरा ध्यान से सुनने वाली बात है। अगर किसी नंबर की पावर फ्रैक्शन में है, अगर किसी नंबर की पावर फ्रैक्शन में है, ध्यान सुनिएगा मेरी बात को, अगर किसी नंबर की पावर फ्रैक्शन में है तो उसका आंसर हमेशा एक पॉइंट्स में आएगा, माने कभी भी इंटीजर फॉर्म में आंसर नहीं आएगा। इंटीजर का मतलब समझते हैं ना, होल फॉर्म में नंबर नहीं आएगा, पॉइंट्स में two point something, three point something, five point something, eight point something, hundred point something, point something आएगा। बात समझ में आ गई? तो कभी अगर क्वेश्चन आए, आ जाए कि इसकी वैल्यू क्या आएगी, एक इंटीजर आएगा, एक होल नंबर आएगा, एक नेचुरल नंबर आएगा, तो टू की पावर वन बाई टू ये कैसा हुआ, इंटीजर फॉर्म हो गई, सॉरी इंटीजर कह रहा हूं, it is a fraction form. ये एक हमेशा क्या होगा, एक फ्रैक्शन फॉर्म को रिप्रेजेंट करेगा। क्लियर हो गई बात? चलिए आगे बढ़ते हैं। तीन फॉर्मूले क्लियर हो गए, तीनों कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए। अब आगे बढ़ते हैं सर, चौथे कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। ये कहता है किसी भी नंबर की पावर जीरो की वैल्यू वन, किसी भी नंबर की पावर जीरो की वैल्यू वन। सर ऐसा क्यों? सोचिए सर, क्या कह रहे हैं, ए मल्टीप्लाई होगा जीरो टाइम्स, कैसे करोगे, हो ही नहीं सकता भाई। ए मल्टीप्लाई होगा जीरो टाइम्स कैसे करोगे, हो ही नहीं सकता। फिर और बताइए, और सोचिए। <coughs> आज तो खांसी बहुत हो रही है भाई। <coughs> ए मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स, जीरो टाइम्स। क्या करेंगे सर? अच्छा इस जीरो को ध्यान से समझेगा, इस जीरो को मैं थ्री माइनस थ्री लिख सकता हूं, बिल्कुल लिख सकता हूं। मैं टू माइनस टू लिखूं, थ्री माइनस थ्री लिखूं, वन माइनस वन लिखूं, फाइव माइनस फाइव लिखूं, सिक्स माइनस सिक्स लिखूं, कुछ भी लिखूं, जीरो आना चाहिए, तो थ्री माइनस थ्री लिख लिया। अच्छा ये दोनों पावर की फॉर्म में, ये दोनों पावर माइनस में कब आई होंगी, जब ये डिवाइड में होंगी, माने ए की पावर थ्री अपॉन ए की पावर थ्री। भाई कोई दो चीजें डिवाइड में होंगी तो पावर क्या हो जाती है, सब्ट्रैक्ट हो जाती है, बेस सेम होगा तो। अब जरा देखिए कैंसिल आउट होकर क्या बचेगा, वन। तो इसलिए किसी भी नंबर की पावर जीरो की वैल्यू ऑलवेज इक्वल्स टू क्या होगी, वन। बात समझ में आ गई? चाहे वो कोई भी नंबर हो, दुनिया का कोई नंबर हो, किसी भी नंबर की पावर जीरो की वैल्यू ऑलवेज इक्वल्स टू वन। बात समझ में आ गई दोस्तों? चलिए <coughs> फिफ्थ, किसी भी नंबर की पावर अगर नेगेटिव है, किसी भी नंबर की पावर अगर नेगेटिव है तो उसको पॉजिटिव करने के लिए क्या करेंगे, वन अपॉन में करके लिखेंगे। किसी भी नंबर की पावर अगर नेगेटिव है तो उसको पॉजिटिव करने के लिए क्या लिखेंगे, वन अपॉन में लिखेंगे, माने one upon A to the power B. Sir ऐसा क्यों?
ये कौन से भगवान ने कहा था? सर भगवान ने नहीं, इंसान ने ही कहा है। अब ऐसा क्यों हुआ, पहले तो मुझे इसकी बात करते हैं, हम लोग इसकी बात करते हैं। ये पावर नेगेटिव है, पॉजिटिव करने के लिए हमने इसे वन अपॉन में पावर को पॉजिटिव करना हो, ध्यान से देखिएगा ये कैसे करा। अगर जैसे मान लीजिए मैं कहता ए की पावर माइनस थ्री है, बिल्कुल ठीक बात है। अब इसको पॉजिटिव करने के लिए पहले तो ये बताइए, इसको मैं ए की पावर जीरो माइनस थ्री लिख सकता हूं, बात सही है। जीरो माइनस थ्री का मतलब माइनस थ्री आएगा। अच्छा, अब दो चीजें, ये पावर, ये पावर माइनस में, ये दो पा-, दोनों पावर माइनस में कब आई होंगी? जब ये डिवाइड में होंगी इस तरीके से, माने ए की पावर जीरो अपॉन ए की पावर थ्री। अब किसी की पावर जीरो की वैल्यू क्या हो गई? वन, माने वन अपॉन ए की पावर थ्री। तो मैं ये बात आपसे डायरेक्ट कह रहा था, ये बात मैं आपसे क्या कह रहा था, डायरेक्ट कह रहा था कि भाई अगर किसी भी नंबर की पावर नेगेटिव दिखाई दे तो उसे पॉजिटिव करने के लिए वन अपॉन में लिख दीजिए। मतलब जैसे अगर क्या लिखा हुआ है एक्स की पावर माइनस थ्री, तो इसे वन अपॉन एक्स की पावर थ्री लिख दीजिए। एक्स की पावर माइनस टू, इसे वन अपॉन एक्स की पावर टू लिख दीजिए। फोर एक्स की पावर माइनस फाइव, तो इसे वन अपॉन फोर एक्स की पावर आ, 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 ये मत करिएगा, ये गलत कर रहे हैं आप। क्यों गलत कर रहे हैं सर? पावर किसकी नेगेटिव है सर? पावर सिर्फ और सिर्फ एक्स की नेगेटिव है, फोर की पावर नेगेटिव नहीं है। तो ये फोर अपॉन में नहीं आएगा, फोर अपॉन एक्स की पावर फाइव, इसे क्या लिखेंगे आप? फोर तो ऐसे ही रहेगा, किसकी पावर नेगेटिव है? एक्स की पावर नेगेटिव है। इसको पॉजिटिव करने के लिए नीचे लिखेंगे तो फोर अपॉन एक्स की पावर फाइव। बात समझ में आ गई? तो कभी भी किसी भी नंबर की पावर अगर नेगेटिव है तो उसे पॉजिटिव करने के लिए उसे आप क्या कर देंगे? रेसिप्रोकेट कर देंगे, वन अपॉन की फॉर्म में लिख देंगे। बात समझ में आ गई? नेक्स्ट सिक्स्थ, ऐसे ही वन अपॉन में किसी की पावर नेगेटिव है तो, तो पॉजिटिव करने के लिए ऊपर लिख दीजिए, कहां दिमाग लगा रहे हैं इतना। क्लियर हो गई बात? अभी ये छोटे छोटे से कॉन्सेप्ट है, पहले कॉन्सेप्ट समझ ले, फिर इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन की बात करेंगे, ठीक है ना। अभी मैं आपको सिर्फ और सिर्फ कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूं, क्वेश्चन की बात अभी थोड़ी देर में करना शुरू करेंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट सेवेंथ, बिल्कुल सेम वे में सर, ए अपॉन बी की होल पावर अगर माइनस एक्स है, ए अपॉन बी की होल पावर अगर माइनस एक्स है, सर पावर को पॉजिटिव करना है, क्या करेंगे? रेसिप्रोकेट कर दीजिए, जो ऊपर है वो नीचे आ जाएगा, जो नीचे है वो ऊपर आ जाएगा, माने बी अपॉन ए की होल पावर क्या हो जाएगा? एक्स हो जाएगा। बात समझ में आ गई? तो सात कॉन्सेप्ट हमने सीखे। पहला कॉन्सेप्ट क्या था सर? पहला कॉन्सेप्ट था कि अगर कोई दो चीजें मल्टीप्लाई में जिनका बेस सेम है तो उस कंडीशन में दोनों की पावर क्या हो जाएंगी? ऐड। दो चीजें डिवाइड में जिनका बेस सेम है पावर सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी। पावर के ऊपर पावर, पावर की मल्टीप्लाई, किसी भी नंबर की पावर जीरो की value always equals to one. Power negative है, पॉजिटिव करने के लिए वन अपॉन में। जैसे एक एग्जांपल और पूछता हूं, मैंने कहा टू की power minus one by three, तो इसे वन अपॉन टू की power one by three, power negative थी, पॉजिटिव करने के लिए वन अपॉन में लिख दिया। मैंने कहा टू एक्स की पावर फोर वाई की पावर माइनस टू, इसका मतलब क्या हुआ, टू एक्स की पावर फोर ऐसी रहेगा और वाई की पावर माइनस टू नीचे ले जाएंगे अपॉन वाई स्क्वायर। बात समझ में आ गई? धीमे धीमे अगर आप कॉन्सेप्ट समझेंगे तो आपको कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसके बाद फिर वही पावर नेगेटिव थी, पॉजिटिव करने के लिए ऊपर ले आए। ऐसे ही ए अपॉन बी की होल पावर नेगेटिव थी, इसे पॉजिटिव करने के लिए, पावर को पॉजिटिव करने के लिए इन दोनों को रेसिप्रोकेट कर दिया। माने जो न्यूमरेटर में था वो डिनोमिनेटर में पहुंच गया और जो डिनोमिनेटर में था वो न्यूमरेटर में पहुंच गया। बात समझ में आ गई या नहीं आई? क्लियर हो गई बात? चलिए एट्थ की बात करते हैं। एट्थ ये कहता है कि साहब ए बी की whole power x, A B की होल पावर एक्स क्या होगा? माने कोई तो, देखिए ध्यान से देखिएगा, मल्टीप्लाई है दोनों के बीच में, प्लस का साइन नहीं है, माइनस का साइन नहीं है, मल्टीप्लाई है दोनों के बीच में, तो इसका मतलब होगा ए की पावर एक्स इंटू बी की पावर एक्स। ध्यान दीजिए यहां पे प्लस नहीं है, माइनस नहीं है, मल्टीप्लाई के सेंस में बात हो रही है, ठीक है ना। जैसे फॉर एग्जांपल की अगर मैं बात करूं आपसे, मान लीजिए अगर मैं कहूं सिक्स की पावर एक्स, सर इसका क्या हो सकता है? सर सिक्स को क्या मैं टू इंटू थ्री लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकते हैं sir, to the whole power x, मतलब ये होगा टू की पावर एक्स इंटू थ्री की पावर एक्स। ये क्या होगा? टू की पावर एक्स इंटू थ्री की पावर एक्स। अच्छा सर ये तो एग्जाम्पल फर्स्ट हो गया। ऐसे ही अगर मान लीजिए मैं आपसे कहता थर्टी की पावर एक्स प्लस वाई, बिल्कुल सेम वे में। अब जरा मुझे ये बताइए थर्टी के फैक्टर क्या हो सकते हैं? हाँ जी सर थ्री इंटू टेन भी हो सकते हैं, और क्या हो सकते हैं सर? फैक्टर की बात कर रहा हूं तो two into three into five लिख सकते हैं कि होल पावर क्या हो जाएगा x plus y. Two into three into five की होल पावर क्या हो जाएगा एक्स प्लस वाई, मतलब ये हो जाएगा टू की power x plus y into three की power x plus y into five की पावर एक्स प्लस वाई। बात समझ में आ गई या नहीं? क्लियर हो गई बात? अब दोस्तों जितने फॉर्मूले हमने पढ़े इनके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन की बात करते हैं। पहले हम इतने जो हमने क्वेश्चन अभी तक फॉर्मूले पढ़े हैं इनके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन की बात करते हैं, भाई क्वेश्चन किस तरीके से बन सकता है। तो आइए दोस्तों क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। Question number first, sir question दे रखा है सिक्स की पावर एटीन इंटू सेवन की पावर फोर्टी फाइव अपॉन सिक्स की पावर ट्वेंटी थ्री इंटू सेवन की पावर फोर्टी की whole power one upon five, into लगाकर नेक्स्ट ब्रैकेट में सिक्स की पावर फोर्टी एट इंटू सेवन की power one zero two अपॉन सिक्स की पावर 43 या 42 और इंटू सेवन की पावर 108 की होल पावर वन अपॉन सिक्स। ये पूछ रहा है इसकी वैल्यू क्या आएगी। सर समझ में आ रहा है? ये क्वेश्चन दे रखा है, मैं क्वेश्चन रैंडमली ऐसे ही बनवाऊंगा ताकि आपको क्वेश्चन का पैटर्न समझ में आ सके, ठीक है ना। आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट क्लियर रखिएगा आप अपना। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा तो आपको किसी टाइप के किसी भी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। सर अब मैं आपसे कुछ बातें पूछूंगा और मुझे उसका आप जवाब दीजिएगा। मुझे जरा ये बताइए दोस्तों कि यहां पे आपको कितने बेस दिखाई दे रहे हैं? सर मतलब, सर देखिए ना, अगर मैं बात करूं ए की पावर बी, तो ये जो ए है that is known to be the base और ये कहलाता है पावर। तो मैंने आपसे पूछा यहां पे आपको कितने बेस दिखाई दे रहे हैं? सर दो बेस दिखाई दे रहे हैं। कौन कौन से? सर एक बेस सिक्स है और एक बेस सेवन है। यहां पे बेस सिक्स है और सेवन है, सिक्स और सेवन है, सिक्स और सेवन है, सिक्स और सेवन है। माने कुल मिला के यहां पे सिर्फ और सिर्फ दो बेसेस अवेलेबल है, एक तो बेस सिक्स और एक बेस सेवन। तो पहले बेस सिक्स की बात करते हैं। अब आपको पता है कि अगर कोई दो चीजें मल्टीप्लाई में हो जिनका बेस सेम हो तो पावर ऐड होती है, और डिवाइड में हो और बेस सेम हो तो पावर क्या होती है? सब्ट्रैक्ट होती है। तो जरा ध्यान से देखिए, यहां पे इन दोनों का बेस क्या है? सेम है, ठीक है ना। ये दोनों किसमें है? डिवाइड में है, तो पावर क्या हो जाएंगी? सब्ट्रैक्ट, माने 18 माइनस 23। सर 6 की पावर 18 अपॉन 6 की पावर 23, तो 6 की पावर 18 माइनस 23 कितना हो गया सर? माइनस फाइव। सर ये हो गया माइनस फाइव, ठीक है ना। इनटू, अच्छा अगर इनटू छोड़े तो जरा ध्यान से देखिएगा, पावर के ऊपर पावर, ये पावर के ऊपर पावर, तो पावर की क्या होगी? मल्टीप्लाई, माने माइनस, भाई अगर मैं सिर्फ इसकी बात करूं, सिक्स की पावर 18 अपॉन सिक्स की पावर 23, माने सिक्स की पावर कितना हो जाएगा? 18 माइनस 23 कितना आ गया? माइनस फाइव। और पावर के ऊपर पावर, पावर की क्या होगी? मल्टीप्लाई, माने इंटू कितना हो जाएगा? वन बाई फाइव। बात समझ में आ गई? माने इसमें सिक्स की पावर जो होगी, सिक्स का बेस के से रिलेटेड जो भी था वो हमने सॉल्व कर लिया। अब यहां देखिए क्या लगा हुआ है? इंटू का साइन। क्या लगा हुआ है? इंटू का साइन। और यहां पे भी आपको बेस सिक्स दिखाई दे रहा है, तो इंटू में क्या होगा? पावर ऐड हो जाएंगी। इंटू में क्या होगा? पावर ऐड हो जाएंगी। सिक्स की पावर की ही बात कर रहा हूं मैं। अब 48 माइनस 42 कितना हुआ सर? 6। 48 माइनस 42 कितना हुआ सर? 6। 6 इंटू वन बाई सिक्स, भाई पावर के ऊपर पावर, पावर के ऊपर पावर, तो पावर के मल्टीप्लाई, माने सिक्स की पावर टोटल कितनी आ गई, ये आ गई सर। ये फाइव से फाइव कैंसिल, कुल मिला के यहाँ माइनस वन बचा, वन सिक्स से सिक्स कैंसिल, यहाँ वन बचा, माने सिक्स की power minus one plus one कितना हो गया, जीरो। सर बेस सिक्स तो खत्म हो गया, अब किसकी बारी, अब सर सेवन की बारी, बिल्कुल सेम वे में सेवन की पावर फोर्टी फाइव अपॉन सेवन की पावर फोर्टी, तो फोर्टी फाइव माइनस फोर्टी कितना रह गया सर, फाइव। सेवन की power five into one by five into one by five. अच्छा इंटू का मतलब क्या हो गया, अगेन प्लस पावर की बात कर रहा हूं। अब one zero two minus one zero eight, one zero two minus one zero eight कितना हुआ, minus six, minus six into one by six, ठीक है ना। फाइव वन जा कट गया, सिक्स वन जा कट गया, ये वन आ गया, माने ये भी कितना आ गया, सेवन की पावर कितना आ गया, जीरो आ गया। अब किसी की पावर जीरो की वैल्यू क्या होती है सर, वन, किसी की पावर जीरो की वैल्यू क्या होती है सर, वन, तो आंसर कितना आ गया सर, वन आ गया। बात समझ में आ गई। तो हमें ध्यान रखना है कि हमारा किसी भी क्वेश्चन का आंसर तीन स्टेप से ऊपर में नहीं आना चाहिए। हम क्वेश्चन पूरा सॉल्व करेंगे, हमें कोई शॉर्ट ट्रिक याद नहीं करनी, शॉर्ट ट्रिक हम अपनी खुद बनाएंगे, हम अपनी मर्जी के मालिक हैं, हमें अपनी शॉर्ट ट्रिक खुद बनानी है, हमें सिर्फ और सिर्फ कॉन्सेप्ट पे ध्यान देना है। बात समझ में आ गई सर। आगे बढ़ते हैं, इसी तरीके का एक दूसरा क्वेश्चन लेके चलते हैं। क्वेश्चन दे रखा है टू की पावर फोर्टी फाइव इंटू थ्री की पावर फोर्टी एट इंटू फाइव की पावर फिफ्टी नाइन अपॉन टू की पावर थर्टी टू इंटू थ्री की पावर सिक्सटी वन इंटू फाइव की पावर फोर्टी सिक्स की whole power one upon thirty divided by two की power one zero eight into three की power one one five into five की पावर वन फोर्टी टू अपॉन टू की power one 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 into three की power one one eight into five की पावर वन थर्टी नाइन की होल पावर वन बाई थ्री। ये पूछ रहा है इसका आंसर क्या आएगा सर। बात समझ में आ गई सर, क्लियर हो गया क्वेश्चन। अब जरा ध्यान से देखिएगा सर, यहां मैं अगर आपसे पूछूं फिर वही वाली बात, यहां आपको कितने बेस दिखाई दे रहे हैं?
यहां आपको कितने बेस दिखाई दे रहे हैं? सर तीन बेस है। कौन कौन से? सर एक बेस टू है, एक बेस थ्री है और एक बेस फाइव है। तो एक एक करके तीनों बेस को हम अलग अलग सॉल्व करेंगे और हमारा आंसर अपने आप ही निकल के आ जाएगा। तो सबसे पहले हम जो बात करेंगे बेस टू की बात करेंगे। अब टू की पावर, सर टू की पावर एक तो ये रही, एक ये रही, एक ये रही और एक ये रही। ध्यान रखिएगा यहां पे डिवाइड का साइन है। किसका साइन है? डिवाइड का। तो टू की पावर 45 माइनस थर्टी टू कितना हुआ सर? 45 माइनस थर्टी टू कितना हुआ सर? 13। और पावर के ऊपर पावर मल्टीप्लाई 13 इंटू वन बाय थर्टीन कितना आ गया? वन आ गया सर। डिवाइड का मतलब क्या होगा? माइनस। भाई अगर इंटू का साइन होता तो पावर ऐड होती, इंटू का साइन होता तो पावर ऐड होती, लेकिन यहां पे साइन किसका है? डिवाइड का, तो पावर क्या होंगी? सब्ट्रैक्ट होगी। अच्छा, अब 108 माइनस वन वन वन, एक सौ आठ में से एक सौ ग्यारह गए, कितने बचे? Minus three. Minus three into one by three कितना होगा? माइनस का वन, तो माइनस का वन मतलब ये कुल मिला के क्या हो जाएगा? प्लस का वन हो जाएगा। माने टू की पावर वन प्लस वन कितना आ गया? टू आ गया। वो बात की बात है, फिलहाल बेस टू हमारा सॉल्व हो गया। अब किसकी बारी सर? अब बारी है थ्री की। अब बारी किसकी है? थ्री की। थ्री की पावर देखिए 48 माइनस सिक्सटी वन, 48 माइनस सिक्सटी वन कितना हुआ sir? Minus thirteen, minus thirteen into one by thirteen कितना होगा sir? Minus one. Minus thirteen into one by thirteen, भाई पावर के ऊपर पावर, पावर की multiply, minus thirteen into one by thirteen कितना होगा? Minus one. डिवाइड का साइन का मतलब माइनस का साइन लगा दिया। अब यहां देखिए थ्री की power one one five minus one one eight, one one five minus one one eight minus three, minus three into one by three कितना होगा? माइनस वन, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा? ये प्लस वन हो गया। माइनस माइनस क्या हो गया? ये प्लस वन हो गया। बात समझ में आ गई। माने कुल मिला के यहां पे क्या बचेगा? थ्री की पावर जीरो। कितना बचा? थ्री की पावर जीरो। अब किसकी बारी? अब सर फाइव की बारी। फाइव की पावर 59 माइनस forty six, 59 minus forty six कितना हुआ सर? सर ये हो गया thirteen, thirteen into one by thirteen that is equals to one. Thirteen into one by thirteen क्या हो गया? वन। डिवाइड का मतलब अगेन माइनस का साइन। 142 माइनस 139 कितना हो गया? थ्री। 142 माइनस 139 कितना हो गया? Three. Three into one by three again one. बात समझ में आ गई या नहीं? क्लियर हो गई बात? तो ये भी कितना आ गया? फाइव की पावर जीरो आ गया। अब ये क्या हो गया? टू की पावर टू का मतलब कितना हो गया? Four into one into one, answer कितना आ गया? फोर।
तो ध्यान रखिएगा सर, इस टाइप के हर क्वेश्चन का आंसर वन नहीं होता, ये सॉल्व करने से आपको समझ में आएगा, ठीक है ना। तो आपको कोई शॉर्ट ट्रिक बनाने की जरूरत नहीं। देखिए ना, तीन स्टेप में आपका आंसर आ गया। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो तीन स्टेप से ऊपर में आपका आंसर आएगा ही नहीं सर, चाहे आप कुछ, कुछ भी कर लीजिए। और हमें ध्यान भी ये रखना है कि मैक्सिमम तीन स्टेप में हमारा आंसर आना चाहिए। बात समझ में आ गई सर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात लेके चलते हैं। मान लीजिए क्वेश्चन दे रखा है आपको, फाइंड x की power two by three upon z की power four by five into x की power five by six upon z की power five by seven into z की power nine by five upon x की power minus one by six into z की power minus two by seven upon x की पावर, x की पावर ये हो जाएगा सेवन बाई, कुछ और लिख लेते हैं, five by three minus one by three. चलो जी, ये पूछ रहा है इसका आंसर क्या आएगा। अब ये ध्यान रखिएगा सर, इसका आंसर कोई जरूरी नहीं कि वन ही आए। तो पहले आप कॉन्सेप्ट को समझिए, अब इसका सॉल्यूशन निकालना है सर। अब मैं आपसे सिर्फ एक ही क्वेश्चन पूछ रहा हूं, यहां पे आपको कितने बेस दिखाई दे रहे हैं सर? यहां पे कितने बेस दिखाई दे रहे हैं सर? सिर्फ दो ही बेस है। कौन कौन से सर? एक एक्स है और एक जेड है, एक एक्स है और एक जेड है। तो एक एक करके दोनों बेसिस को सॉल्व कर लीजिए। सबसे पहले हम बात करते हैं एक्स की। अब एक्स की पावर जो इनटू में होगा उसे प्लस में करके लिख देंगे पावर्स को, और जो डिवाइड में हो गया उसकी पावर को हम क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। तो ये हो जाएगा two by three plus five by six, और कहीं है नहीं, नीचे सर एक ये रहा, तो ये डिवाइड में है तो माइनस, और ये माइनस का वन बाई सिक्स है तो प्लस वन बाई सिक्स, और ये माइनस और प्लस का वन बाई थ्री, माने माइनस तो पहले से आता, माइनस पहले से लिखा हुआ है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। ये हो गया सर, एक्स की पावर तो खत्म हो गई। अब किसकी बारी, अब बारी जेड की। जेड की पावर देखिए ये nine by five, nine by five minus two by seven और माइनस फोर बाई फाइव और माइनस फाइव बाई सेवन।
ये हो गया सर, समझ में आ गई बात। अब हमें सिर्फ इसको सॉल्व करना है और हमारा आंसर अपने सामने अपने आप ही आ जाएगा। चलिए सर, अब सबसे पहले अब आप कहेंगे सर यहां एलसीएम ले ले, मैं तो अगर आपसे कहूं तो मैं बिल्कुल एलसीएम नहीं लूंगा। क्वेश्चन हमेशा ऐसा बनाया जाता है जिसे सॉल्व करने में आपको ज्यादा टाइम ना लगे। अगर मैं आपसे पूछूं <coughs> two by eleven plus five by eleven, तो आप सीधे सीधे इसे सेवन बाय इलेवन कह सकते हैं। भाई एलसीएम सेम हो गया। Two by eleven plus five by eleven का मतलब कितना हो गया, सेवन बाय इलेवन हो गया। अगर मैं कहूं two by thirteen plus nine by thirteen, तो ये कितना हो गया, इलेवन बाय थर्टीन हो गया। तो अगर मुझे दिख रहा है, जरा ध्यान से देखिएगा, अगर मुझे दिख रहा है five by six plus one by six, तो ये कितना हो गया, सिक्स बाय सिक्स। और two by three plus one by three, तो ये भी कितना हो गया, थ्री बाय थ्री हो गया। नहीं आई बात समझ में। तो ये हो गया वन और ये भी हो गया वन, और वन और वन कितना हो गया, टू, माने x की पावर टू तो ये आ गया, x की पावर टू तो ये आ गया। आपने देखा मैंने बिना एलसीएम लिए इसे सॉल्व कर लिया। तो ये क्वेश्चन पर डिपेंड करता है, अगर ये सारी वैल्यूज अलग अलग होती तो एलसीएम लेना मजबूरी होता, लेकिन यहां पे हमें दिख रहा है कि फाइव बाय सिक्स और वन बाय सिक्स, तो कितना हो जाएगा six by six. Six by six का मतलब हो गया one, two by three plus one by three, three by three का मतलब हो गया वन, और वन वन कितना हो गया टू, माने एक कुल मिला के कितना आ गया, एक्स स्क्वायर आ गया। अब किसकी बारी, अब जेड की बारी। अब जरा देखिएगा ध्यान से, नाइन बाय फाइव और minus four by five, nine by five minus four by five कितना हुआ सर, फाइव बाय फाइव माने one, nine by five minus four by five कितना हो गया sir, five by five, five by five का मतलब कितना हो गया one, minus two by seven और minus five by seven, sir minus two by seven minus five by seven, seven तो आ गया, माइनस टू माइनस फाइव का मतलब कितना हो गया माइनस सेवन बाय सेवन, माने कुल मिला के कितना आ गया माइनस वन, माने यहां पे क्या बचेगा, z की पावर क्या बचेगा जीरो, तो कुल मिला के इसका आंसर क्या आ गया एक्स स्क्वायर। खत्म। एक दो तीन, तीन स्टेप में आपका आंसर आ गया। क्वेश्चन करने का तरीका समझ पा रहे हैं, हमें कोई भी फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं है, हमें कोई शॉर्ट ट्रिक याद करने की जरूरत नहीं है, सारी शॉर्ट ट्रिक हम खुद बनाएंगे, हम खुद मैथमेटिशियन है अपने आप में। बात समझ में आ गई सर, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं। चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन लेके चलते हैं और मजा आएगा आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में।
क्वेश्चन दे रखा है find the value of six की power x plus y plus three into ten की power x plus two into fifteen की power y plus one upon two की power two x plus y plus four into three की power x plus two y plus four into five की power x plus y plus two. ये पूछ रहा है इसका आंसर क्या आएगा, या इसका भी होल स्क्वायर। चलो ऐसे ही रहने दीजिए, कोई बात नहीं। इसका आंसर क्या आएगा ये पूछ रहा है सर। अब सॉल्यूशन की बात करते हैं। अब मुझे जरा ये बताइए दोस्तों कि आपको यहां पे कितने बेस दिखाई दे रहे हैं? सर एक तो सिक्स है, एक टेन है, एक फाइव है, एक टू है, एक थ्री है और एक फाइव है। सर सिक्स बेसेस है। नहीं, थोड़ा और ध्यान से देखिए, ध्यान दीजिए जरा यहां पे, यहां कितने बेस है? सर छह ही तो बेसेस हैं। एक तो बेस सिक्स है और एक टेन है, एक फिफ्टीन है, एक टू है, एक थ्री है और एक फाइव है। सर छह ही तो बेसेस है। मैंने कहा फिर दोबारा ध्यान दीजिए। सर हमें नहीं समझ में आ रहा। तो सर जरा एक बार बताइए, क्या इस सिक्स को टू इंटू थ्री लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। सर इस टेन को टू इंटू फाइव लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। इस फिफ्टीन को थ्री इंटू फाइव लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। और टू को कुछ लिख नहीं सकते, टू का टू ही रहेगा, थ्री का थ्री रहेगा, फाइव का फाइव रहेगा। तो अब अगर मैं देखूं तो सिक्स से मेरा मतलब खत्म हो गया, सिक्स से मेरा मतलब खत्म हो गया, टेन से मतलब खत्म हो गया, फिफ्टीन से मतलब खत्म हो गया। अब जरा बताइए कितने बेस है? सर एक टू है, बिल्कुल ठीक, एक थ्री है, बिल्कुल ठीक, एक टू दोबारा तो बोलोगे नहीं, टू हो चुका है, एक तो टू हो गया, एक थ्री हो गया, टू हो चुका है, फाइव है, बिल्कुल ठीक, थ्री हो चुका है, फाइव हो चुका है, टू हो चुका है, थ्री हो चुका है, फाइव हो चुका है। माने कुल मिला के यहाँ पे कितने बेस है? तीन बेसेस है, टू, थ्री और फाइव। तो पहले आप ये चेक कर लीजिए क्या इसके फैक्टर पॉसिबल है या नहीं है। बात समझ में आ गई या नहीं आई? अच्छा, अब, अब अगर मैं इसके सॉल्यूशन की बात करूं तो सर जरा देखिए, इसको लिख सकते हैं हम टू इंटू थ्री, माने ये हो गया टू इंटू थ्री, ये हो गया टू इंटू फाइव और ये हो गया थ्री इंटू फाइव, बाकी ये टू, ये थ्री, ये फाइव ऐसे ही। अब अगर मैं सिर्फ टू को लेके चलूं, बेस टू की बात कर रहा हूं, किसकी बात कर रहा हूं? बेस टू की, तो टू की पावर कहां कहां है सर? <coughs> सर टू की पावर कहां कहां है? एक तो टू की पावर यहां पे है, एक टू की पावर यहां पे है, इसमें तो टू की पावर है नहीं, एक टू की पावर ये है, माने इन, इन दोनों की पावर्स को हम ऐड करेंगे और इसको क्या करेंगे? माइनस करेंगे। इन दोनों की पावर को हम ऐड करेंगे और इसको क्या करेंगे? माइनस करेंगे। ऐसा क्यों? जरा ध्यान से समझिएगा सर। अगर मैं करूं सिक्स की पावर, बहुत ध्यान सुनिएगा, अगर मैं कहूं सिक्स की power x plus y plus three, तो इसको हम लिख सकते हैं टू इंटू थ्री की whole power x plus y plus three, मतलब कुल मिला के ये हो गया टू की power x plus y plus three into three की power x plus y plus three हो गया। माने सिक्स की पावर को हम डायरेक्टली लिख सकते हैं टू की power x plus y plus three into three की power x plus y plus three. बात समझ में आ गई? तो ऐसे ही यहां पे एक तो टू आ गया, ऐसे ही यहां पे भी टू आ गया और ऐसे ही यहां पे भी टू आ गया। माने ये दोनों पावर तो हम करेंगे ऐड और ये वाली करेंगे माइनस। तो x plus x कितना हो गया? Two x, two x plus y plus five minus, अब क्योंकि ये माइनस होगी पावर तो minus two x minus y minus four. Sir ये माइनस कैसे हो गया? माइनस साइन से इंटू करेंगे तो प्लस वाला क्या हो जाएगा? माइनस में चेंज हो जाएगा। जरा ध्यान से देखिए, टू एक्स से टू एक्स, वाई से वाई और फाइव माइनस फोर कितना रह गया? वन। माने ये बचेगा टू की पावर वन। क्या बचेगा? टू की पावर वन। बात समझ में आ गई दोस्तों? चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं थ्री की पावर की। अब बात करते हैं थ्री की पावर की। तो सर थ्री की पावर कहां कहां है? सर थ्री एक तो इसमें है, इसमें तो थ्री नहीं है, एक इसमें है और एक थ्री ये रहा। माने इन दोनों पावर को ऐड करेंगे और उसको उठा के माइनस कर देंगे। तो x माने यहां पे लिख देता हूं सर, थ्री की power x plus y plus three plus y plus one minus x minus two y minus four. सही है ना? लिखने की जरूरत नहीं, करते करते आपको अपने हैबिट में आ जाएगा। देखिए ना, x plus two y plus four, भाई देखिए ना, x और y y कितना हो गया? Two y plus four minus x minus two y minus four. देखिए ना सब कट गया।
क्या बचेगा? जीरो। और किसी की पावर जीरो की वैल्यू कितनी हो गई? वन। किसी की पावर जीरो की वैल्यू कितनी हो गई? वन। अब किसकी बारी? अब सब फाइव की बारी रह गई। अब अगर हम फाइव की बात करें <coughs> तो फाइव कहां कहां है सर? फाइव एक तो यहां पर है, एक यहां पर है और एक यहां पर है, इन तीन जगह फाइव है। तो x plus y plus three minus x minus y cancel हो गए। थ्री माइनस टू कितना बचेगा? सीधे सीधे वन। थ्री माइनस टू कितना बचेगा? सीधे सीधे वन। माने कितना रह गया? इंटू फाइव। तो आंसर कितना आ गया? टेन। आंसर कितना आ गया? टेन। करने का तरीका समझ में आ रहा है सर? क्लियर हो गई बात? तो क्वेश्चन करने का सिंपल सा तरीका, आप अपना कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए कि अगर कोई दो चीजें मल्टीप्लाई में है जिनका बेस सेम है तो पावर ऐड होंगी, कोई दो चीजें मल्टीप्लाई में है जिनका बेस सेम है वो डिवाइड में है तो जिनका बेस सेम है तो वहां पे पावर क्या होंगी? सब्ट्रैक्ट होंगी। पावर के ऊपर पावर, पावर की मल्टीप्लाई होगी, किसी भी नंबर की पावर जीरो की वैल्यू वन होगी। बस इतना सा काम है सर, और कुछ नहीं करना है। बात समझ में आ गई? आइए दूसरा क्वेश्चन लेके चलते हैं। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन है, find the value of, find the value of two की पावर या टू की power x plus four five into minus four into two की power x plus one upon six into two की power x plus three minus ten into two की पावर एक्स। ये पूछ रहा है इसकी वैल्यू क्या आएगी, ये पूछ रहा है इसकी वैल्यू क्या आएगी। सर क्वेश्चन बिल्कुल डिफरेंट है, जरा ध्यान दीजिएगा। और ये क्वेश्चन कंपटीशन लेवल पे बहुत ज्यादा पूछा जाता है सर। इस क्वेश्चन में पूछ रहा है इसका आंसर क्या आएगा। अब अगर सर मैं बात करूं तो जरा ध्यान दीजिएगा सर, इसमें हम क्या कर सकते हैं सर। यहां कितने बेस है सर? देखा जाए इसको हम लिख सकते हैं फाइव की पावर वन, इसको फोर की पावर वन, सिक्स की पावर वन, टेन की पावर वन। फोर को लिख लेंगे टू इंटू टू, इसको लिख लेंगे टू इंटू थ्री, इसको लिख लेंगे टू इंटू फाइव। इससे तो कुछ काम होने वाला नहीं, क्योंकि बीच में किसका साइन है? माइनस का। अगर यहां डिवाइड होता तो हम कुछ सोचते भी यहां, लेकिन बीच में किसका साइन है? माइनस और प्लस का साइन है, यहां प्लस लगा देते हैं, चलिए ठीक है ना, माइनस और प्लस का साइन है। अब ये कह रहा है इसको सॉल्व करो। अब जरा ध्यान से देखिए तो ये दोनों पावर एडिशन में कब आई होंगी, ये दोनों पावर ऐड कब हुई होंगी? जब ये दोनों मल्टीप्लाई, माने टू की पावर x इंटू टू की पावर फोर रहा होगा, तभी तो ये टू की पावर x प्लस फोर कहेंगे। भाई अगर कुछ नहीं दिख रहा तो जो एडिशन में उसे तोड़ लेते। मतलब क्या हुआ, इसको हम लिख सकते हैं फाइव की पावर फाइव इंटू टू की पावर x इंटू टू की पावर फोर।
माइनस फोर इंटू टू की पावर एक्स इंटू टू की power one upon six into two की पावर एक्स इंटू टू की power three plus ten into two की पावर एक्स। समझ में आ गई बात सर? अब जरा ध्यान दीजिए सर, तो ऊपर से आपको क्या कॉमन दिखाई दे रहा है सर? टू की, वैसे तो सर टू भी कॉमन दिखाई दे रहा है। मैं ध्यान से देखिए, मैं मुद्दे वाली बात कर रहा हूं। क्या मैं ऊपर से टू की पावर एक्स कॉमन ले सकता हूं? बिल्कुल ले सकते हैं सर। बाकी क्या बचा? बाकी सबको मल्टीप्लाई कर लीजिए भाई। टू की पावर फोर का मतलब कितना हुआ? सिक्सटीन। तो सिक्सटीन इंटू फाइव कितना हो गया? एट्टी माइनस फोर टू जा कितना हो गया? एट अपॉन, नीचे भी देखिए जरा ध्यान से, तो टू की पावर एक्स आपको कॉमन दिखाई दे रहा है, ये भी ले लीजिए बाहर। क्या बचा भाई? ये कितना हुआ? एट। भाई टू की पावर थ्री का मतलब कितना हुआ? एट। एट सिक्स का कितना हो जाएगा? फोर्टी एट प्लस क्या बचेगा? टेन। टू की पावर एक्स से टू की पावर एक्स कैंसिल हो गया, ये हो गया seventy two upon fifty eight, that is equal to six thirty six upon twenty nine. ये आपका आंसर निकल आया। <coughs> समझ में आ गई बात? क्लियर हो गया? अभी आपको लग रहा होगा, अभी मैं इसको आपको डायरेक्ट करने का तरीका भी बताऊंगा, पहले इतनी बात समझ में आई या नहीं आई? ठीक है सर, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। मान लीजिए क्वेश्चन दे रखा है आपको, फाइंड फाइव इंटू थ्री की power x plus one minus four या सिक्स इंटू थ्री की power x minus one upon two into three की power x plus two plus fifteen into three की पावर एक्स। ये पूछ रहा है इसकी वैल्यू क्या आएगी। ठीक है ना सर, बिल्कुल सेम वे में क्वेश्चन है, जरा ध्यान दीजिएगा सर, क्या करे कैसे करे सर। अब अगर मैं बात करूं तो जरा ध्यान दीजिए, थ्री की पावर एक्स प्लस वन को थ्री की पावर एक्स इंटू थ्री की पावर वन लिख सकते हैं। थ्री की पावर एक्स प्लस वन को थ्री की पावर एक्स इंटू थ्री की पावर वन लिख सकते हैं। थ्री की power x minus one, minus है, माइनस माइनस है, माइनस, तो थ्री की पावर एक्स इंटू थ्री की पावर माइनस वन माने वन अपॉन थ्री लिख सकते हैं। जरा लिख लेते हैं सर, कंफ्यूजन ना हो तो ज्यादा अच्छा है। थ्री की पावर मतलब कुल मिला के हम चाहे तो ऊपर से थ्री की पावर एक्स कॉमन ही ले लेते हैं सर। क्या बचेगा एक तो बचेगा फाइव, एक बचेगा थ्री की पावर वन माने थ्री, तो फाइव इंटू थ्री का मतलब कितना हो गया फिफ्टीन, चाहे तो मैं डायरेक्ट फिफ्टीन भी लिख सकता था, माइनस सिक्स से कोई मतलब नहीं, थ्री की पावर एक्स तो ये बाहर आ गया, अब क्या बचेगा थ्री की पावर माइनस वन का मतलब कितना हो गया वन बाई थ्री। भाई थ्री की पावर माइनस वन है, पावर नेगेटिव है, पॉजिटिव करने के लिए क्या करें वन अपॉन में लेके आएंगे। पावर नेगेटिव है, पावर को पॉजिटिव करने के लिए क्या करेंगे वन अपॉन में लेके आएंगे। बात समझ में आ गई दोस्तों। अच्छा अपॉन में अब फिर दोबारा थ्री की पावर एक्स कॉमन दिखाई दे रहा है, क्या बचेगा टू इंटू थ्री की पावर टू, थ्री की पावर टू का मतलब कितना हो गया नाइन, उसके बाद प्लस फिफ्टीन, बाकी तो कुछ यहां पे कुछ है ही नहीं, ये क्लोज कर दिया सर। थ्री की पावर एक्स से थ्री की पावर एक्स कैंसिल हो गया, ये थ्री टू जा कैंसिल हो गया, कुल मिला के कितना बचा ये हो गया फिफ्टीन माइनस टू थर्टीन, और ये हो गया eighteen plus fifteen that is equal to thirty three. Three से थ्री मत काट दीजिएगा, हाँ पता चला थ्री से थ्री काट दें, आपका कोई भरोसा नहीं है, आप लोग आइंस्टाइन हो, आप कुछ भी कर सकते हो। अगर कोई आपसे कह दे वन बाई थ्री आंसर लेके आना है तो आप हम पे छोड़िए सर, हम ला के दिखाएंगे आंसर, तो हमें लेके आना है, हमें पता है ना कैसे लेके आना है, हम ला के दिखा सकते हैं। तो क्लियर हो गई बात, क्वेश्चन करने का तरीका समझ में आ रहा है। और देखते हैं सर क्वेश्चन, मान लीजिए क्वेश्चन दे रखा है कुछ इस तरीके से, सॉल्व फाइव इंटू नाइन की power x plus one minus five into three की power two x plus one, three की power two x plus one upon five की जगह यहां फोर कर लेते हैं, फोर कर लिया सर, ठीक है। अच्छा यहां टेन इंटू नाइन की पावर एक्स प्लस, या टेन की जगह यहां कर लेते हैं एटीन इंटू नाइन की power x minus one plus six into three की power two x minus one. ये पूछ रहा है इसकी वैल्यू क्या आएगी। अब जरा ध्यान दीजिएगा सर, ये नाइन की पावर एक्स है सर, ये थ्री की पावर टू एक्स है, ऐसे कैसे कॉमन आएगा? फंस गए सर, चक्कर में फंस गए। अब क्या करें सर? अब बहुत आराम से सोचिए, तसल्ली से सोचिए, तसल्ली से, कोई जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले इस नाइन को मैं थ्री का स्क्वायर लिख सकता हूं, लिख सकता हूं या नहीं लिख सकता हूं? मतलब अगर मैं सिर्फ नाइन की पावर एक्स की बात करूं, प्लस वन को छोड़ दिया मैंने अभी, मैंने अभी प्लस वन को छोड़ दिया, नाइन की पावर एक्स की बात कर रहा हूं। नाइन को मैं थ्री का स्क्वायर लिख सकता हूं कि होल पावर एक्स। नाइन को लिखा थ्री का स्क्वायर और होल पावर एक्स का होल पावर एक्स, माने कुल मिला के ये थ्री की पावर कितना आ गया, टू एक्स। भाई पावर के ऊपर पावर तो पावर की मल्टीप्लाई हो गई, पावर के ऊपर पावर तो पावर की क्या हो गई, मल्टीप्लाई हो गई। माने कुल मिला के अगर मैं सिर्फ और सिर्फ इस नाइन की पावर एक्स की बात करूं तो ये है तो कुल मिला के थ्री की पावर टू एक्स ही, कुल मिला के थ्री की पावर क्या है, टू एक्स ही तो है। ऐसे ये भी थ्री की पावर क्या है, टू एक्स ही तो है। माने ऊपर से क्या कॉमन आएगा आपके पास, ऊपर से आपके पास कॉमन आएगा थ्री की पावर टू एक्स। ऊपर से आपके पास क्या कॉमन आएगा, थ्री की पावर टू एक्स, और नीचे से भी क्या कॉमन आएगा, थ्री की पावर टू एक्स। जब तक कॉमन नहीं आएगा क्वेश्चन होगा ही नहीं सर, जब तक कॉमन नहीं आएगा तब तक क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं हो सकता सर। तो अगर मैं बात करूं <coughs> तो जरा ध्यान दीजिए, ऊपर से थ्री की पावर टू एक्स कॉमन आ गया, नीचे से थ्री की पावर टू एक्स कॉमन आ गया, बाकी जो बचा कुचा है वो लिख दीजिए, अपने आप ही आंसर आ जाएगा सर। अब बचेगा फाइव और नाइन की पावर वन, थ्री की पावर वन नहीं, नाइन की पावर वन माने नाइन माइनस फोर इंटू थ्री की पावर वन माने थ्री। भाई ये नाइन, थ्री की पावर टू एक्स सिर्फ नाइन की पावर एक्स था, तो नाइन की पावर वन माने नाइन, थ्री की पावर वन माने थ्री, एटीन। अब नाइन की पावर माइनस वन माने one upon nine plus six into three की पावर माइनस वन का मतलब वन अपॉन थ्री। भाई थ्री की पावर टू एक्स तो हमने कॉमन ले लिया दोनों साइड से, भाई इसको लिख लिया थ्री की पावर टू एक्स, इसको लिख लिया थ्री की पावर टू एक्स तो ये है ही, ये भी थ्री की पावर टू एक्स, ये भी थ्री की पावर टू एक्स, तो ऊपर से थ्री की पावर टू एक्स बाहर निकल आएगा, नीचे से थ्री की पावर टू एक्स बाहर निकल आएगा, जो बचेगा वो लिख दिया, फाइव बचा और नाइन की पावर वन बचा, नाइन माइनस फोर बचा और थ्री की पावर वन बचा माने थ्री, एटीन ये लिखा हुआ है, नाइन की पावर माइनस वन का मतलब one upon nine plus six और थ्री की पावर माइनस वन का मतलब वन अपॉन थ्री। क्लियर हो गई बात। चलिए अब ये नाइन टू जा कट गया, ये थ्री टू जा कट गया, माने ये तो कैंसिल आउट हो ही गए, क्या बचेगा ये forty five minus twelve upon two plus two four, that is equal to thirty three upon four answer आ गया। बात समझ में आ गई दोस्तों, क्लियर हो गई बात। चलिए और क्वेश्चन लेके चलते हैं सर। मान लीजिए क्वेश्चन दे रखा है आपको, क्वेश्चन दे रखा है थर्टी टू की फाइव इंटू थर्टी टू की पावर एक्स प्लस एट की पावर एक्स इंटू फोर की power x plus one upon six into sixteen की पावर एक्स इंटू टू की पावर एक्स प्लस वन। ये पूछ रहा है इसकी वैल्यू क्या आएगी। अब जरा ध्यान दीजिएगा सर, बहुत ध्यान दीजिएगा। ये थर्टी टू जो है ये टू की पावर कितना हुआ, ये थर्टी टू जो है वो टू की पावर कितना हुआ सर, वो टू की पावर हुआ फाइव। भाई थर्टी टू का मतलब क्या होगा, <coughs> two into two into two into two into two, माने टू की पावर कितना हुआ बेटा, ये फाइव हो गया। माने इसे लिख सकते हैं फाइव इंटू टू की पावर फाइव एक्स प्लस ये टू की पावर कितना हुआ थ्री एक्स, सही है ना भाई। एट का मतलब क्या हुआ two into two into two, माने टू की पावर कितना हो गया थ्री एक्स। फोर को क्या लिख सकते हैं सर, फोर को लिख सकते हैं टू की पावर टू, फोर का मतलब क्या हुआ टू की पावर टू, तो ये हो गया टू की पावर टू की whole power x plus one. लो ऐसे करके लिख लिया, अब तो ठीक है। अपॉन सिक्स से कोई मतलब नहीं। अच्छा इसकी बात करें तो ये टू की पावर कितना हो गया फोर एक्स, ये चार बार टू की पावर फोर एक्स और ये टू की पावर एक्स प्लस वन। अब जरा ध्यान दीजिएगा, इन दोनों की बात करें, इसको लेंदी नहीं बनाना है, मैं इसलिए लेंदी नहीं बनाना चाह रहा था। ये टू की पावर कितना हो गया देखिए जरा टू एक्स और प्लस टू, मतलब अगर हम देखें, इसको रब कर देता हूं मैं, दोबारा से देखिएगा ध्यान से, अगर हम देखें तो ये, ये जो है ये टू की पावर कितना है, ये टू की पावर फाइव एक्स, ये बीच में प्लस का साइन है, ये टू की पावर कितना है थ्री एक्स, ये टू की पावर कितना है टू एक्स, टू एक्स और इनटू में है ये दोनों, तो ये दोनों पावर ऐड हो जाएंगी, टू की पावर कितना आ जाएगा फाइव एक्स आ जाएगा। माने कुल मिला के ऊपर से क्या कॉमन आएगा, सिर्फ टू की पावर के एस्पेक्ट में बात करो, बाकी सबको छोड़ दीजिए। टू की पावर फाइव एक्स ऊपर से कॉमन आ जाएगा, हाँ या ना, बिल्कुल कॉमन आ जाएगा सर। तो टू की पावर फाइव एक्स ऊपर से कॉमन आ गया सर। क्या बचा, जो बचा वो लिख दीजिए। क्या बचा सर, एक तो फाइव बचा, बिल्कुल ठीक, प्लस का साइन बचा, बिल्कुल ठीक। इसमें कुछ नहीं बचा, इसमें फोर की पावर वन मतलब फोर बचा, बिल्कुल ठीक। बाकी सब तो टू की पावर फाइव एक्स में बाहर आ गया, ठीक है ना। अपॉन में आ जाइए, ये टू की पावर कितना हुआ, फोर एक्स इंटू मतलब टू की प्लस एक्स करेंगे तो ये टू की पावर कितना हो गया, फाइव एक्स, माने नीचे से भी टू की पावर फाइव एक्स कॉमन आ जाएगा। क्या बचेगा सर, एक तो सिक्स बचेगा, बिल्कुल ठीक। इंटू में, इंटू में टू की पावर वन का मतलब टू बचेगा, बिल्कुल ठीक। ये टू की पावर फाइव एक्स से टू की पावर फाइव एक्स कैंसिल हो गया, ऊपर कितना हो गया नाइन, नीचे कितना हो गया ट्वेल्व। नाइन अपॉइंट ट्वेल्व का मतलब आंसर कितना आ गया three by four. Nine upon twelve का आंसर का मतलब कितना आ गया थ्री बाय फोर। क्वेश्चन करने का तरीका समझ में आ गया, ठीक है ना। और आगे बढ़ते हैं सर, मान लीजिए क्वेश्चन की बात लेके चलते हैं। क्वेश्चन दे रखा है sir, find the value of, find the value of x to the power a upon x to the power b to the whole power a plus b into x to the power b upon x to the power c to the whole power b plus c into x to the power c upon x to the power a की whole power c plus a। ये पूछ रहा है इसकी वैल्यू क्या आएगी। अब मुझे, मैं फिर आपसे पूछता हूं, यहां पे आपको कितने बेस दिखाई दे रहे हैं? देखिए यहां कहीं प्लस माइनस नहीं है, यहां इंटू दे रखा है, माने पावर ऐड होंगी और सब्ट्रैक्ट होंगी। यहां आपको कितने बेस दिखाई दे रहे हैं सर? यहां पे सिर्फ और सिर्फ एक बेस है, कौन सा सर? एक्स। माने जो चीजें मल्टीप्लाई में होंगी उनकी पावर को ऐड कर देंगे, बेस सेम है तो अगर डिवाइड में होंगी तो माइनस कर देंगे, पावर के ऊपर पावर है तो पावर की मल्टीप्लाई कर देंगे, बस इतना सा काम करना है। अब सबसे पहले इन दोनों की बात करते हैं। यहां ये दोनों चीजें किसमें है? डिवाइड में। पावर क्या हो जाएंगी? सब्ट्रैक्ट, माने ए माइनस बी, और पावर के ऊपर पावर तो a minus b into a plus b, a minus b into a plus b. Sir formula नहीं आता, सर फॉर्मूला नहीं आता हमें, a minus b into a plus b है, नहीं आता, नहीं आता, कोई बात नहीं, नहीं आने दो यार, कोई टेंशन नहीं है। नहीं आता, नहीं आता, नहीं सीख पाए, बुद्धि काम नहीं करती थी हमारी उस समय, हम टेंशन ज्यादा लेते थे, हमें किसी ने सही से पढ़ाया नहीं, नहीं आता तो कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे ही लिखा रहने दीजिए। इसको अलग से तो सॉल्व कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं मतलब sir a minus b into a plus b, इसको सॉल्व करने का तरीका समझिए भाई, क्या करते हैं, इस ए की मल्टीप्लाई इस पूरे ब्रैकेट से होगी, मतलब ये हो जाएगा a into ए प्लस बी और माइनस बी। अब इस बी के माइनस बी की मल्टीप्लाई पूरे ब्रैकेट से होगी, minus b into a plus b, यही तो होगा। ये हो गया a square plus a b minus b a और क्या होगा माइनस बी स्क्वायर। भाई देखिए ना, माइनस बी इंटू ए और minus b into minus b, वो minus b into plus b minus b square. अच्छा ए बी कहूं या बी ए कहूं, बात तो एक ही है, ये कैंसिल आउट। क्या बचेगा a square minus b square. मतलब अब तो मैं लिख सकता हूं ना एक्स की पावर कितना हो जाएगा a square minus b square. ऐसे करके लिख लीजिए। चलिए पहले जैसे था वैसे ही लिख लेते हैं, नीचे थर्ड स्टेप में लिख लेते हैं, सेकंड स्टेप में a square minus b square. अच्छा इंटू लगा हुआ तो प्लस कर लेंगे क्योंकि एक ही बेस है हमारे पास, कौन सा एक्स। अब बी माइनस सी और b plus c, b minus c, भाई दो चीजें डिवाइड में पावर सब्ट्रैक्ट कर दी और पावर के ऊपर पावर तो पावर की मल्टीप्लाई कर दी। अब b minus c into b plus c, अब यहां जैसे a minus b into a plus b था वैसे ही अगर आप चाहें तो b minus c into b plus c करिए जरा, क्या आएगा, b की मल्टीप्लाई b plus सी से होगी और माइनस सी की मल्टीप्लाई b plus सी से होगी, माने ये हो जाएगा b square plus b c minus c b minus c square, ये कैंसिल आउट। अब क्या आएगा b square minus c square, माने प्लस में b square minus c square. अब इंटू का मतलब again plus c minus a into c plus a. अब खुद आप देखिए, अब आप करेंगे दोबारा से, चाहे तो दोबारा से कर सकते हैं, c minus a into c plus a, क्या आएगा फाइनली, हाँ जी बिल्कुल ठीक, c square minus a square. A square minus a square cancel out हो गया, माइनस का बी स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया, माइनस का सी स्क्वायर प्लस का सी स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया, क्या बचेगा जीरो, किसी की पावर जीरो की वैल्यू वन। अब मैं चाहता तो आपको इसे एक साइक्लिक फॉर्म की वे में भी बता सकता था, लेकिन आप शुरू में मेरी राय माने तो आप शुरू में इसको प्रैक्टिस करिएगा, करते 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 आपको अपने आप ही समझ में आ जाएगा कहाँ पे आंसर जीरो आएगा, कहाँ पे आंसर वन आएगा, किसकी पावर में क्या बचना होगा, करते करते आएगा। रट्टा मत मारिए, आप अपने ट्रिक्स खुद बनाइए, अपने आप ही आप करेंगे ना, जब मेहनत करेंगे ना तो बहुत सारी चीजें आपको अपने आप समझ में आएगी। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया ना? तो आज की क्लास में हमने बेसिकली जो कॉन्सेप्ट पढ़े उनके ऊपर थोड़े बहुत क्वेश्चन करे, अभी क्वेश्चंस और भी करेंगे हम लोग, नेक्स्ट क्लास में और भी क्वेश्चंस करेंगे। फिलहाल आपको ये क्लास समझ में आई या नहीं आई मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और इस क्लास में आपको क्या-क्या सीखने को मिला, कॉन्सेप्ट आपके रिवाइज हुए या नहीं हुए, और इससे अगला अगर आपको अगली क्लास चाहिए, ठीक है ना, तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, मैं इसकी इंडिसेस की नेक्स्ट क्लास भी आपके लिए वीडियो पे, यूट्यूब पे अपलोड कर दूंगा। तो आज के लिए थैंक यू वेरी मच, उम्मीद है बने रहिएगा मेरे साथ। और मैं आपका मेंटर Mayank Agarwal आपको बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस CA Foundation के रेस्पेक्ट में लाता रहूंगा। आज के लिए थैंक यू वेरी मच।
हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? मैं CA CMA Santosh Kumar। मैंने और मेरी टीम ने डिसाइड किया कि जो क्वालिटी एजुकेशन मैं और मेरी टीम एक पर्टिकुलर एरिया में प्रोवाइड कर रहे हैं उसको पूरे देश में क्यों न फैलाया जाए at the reasonable cost under the brand name of COC Education Private Limited. मेरे बच्चों, इस सक्सेस को हमने पाया। कॉमर्स के स्टूडेंट्स किसी भी कोर्स के हो, वो पूरे ऑल ओवर इंडिया में बैठ के हमारे कोर्सेज से बेनिफिट ले रहे हैं या ले चुके हैं। हमें जो दूसरों से अलग करता है वो है हमारा डेली डाउट सेशन। हमारा जो एकेडमिक इंस्ट्रक्टर टीम है, आपके कॉन्टिन्यूस आपके ग्रोथ पे वो नज़र बनाए रखता है और आपको कॉन्टिन्यूस बेसिस पे मोटिवेट करना आपको स्टडी के लिए। मेरे बच्चों, कुछ रिव्यूज पूरे ऑल ओवर इंडिया से आए हैं, मैं चाहता हूं कि वो आपसे शेयर करूं।
This is Komal Mishra of class 11.
I am Rishabh Bhaiya, preparing for CA Foundation.
Hello, my name is Anshika and I'm doing CA Intermediate.
Ayaz from Bihar, student of COC since class 11th and now in foundation.
I have purchased my CMA Intermediate classes from COC Education.
Hi everybody, this is Rahul. I am currently pursuing the CMA Finals.
मैंने YouTube पर पहली बार संतोष सर का क्लास देखा, उनके पढ़ाने का तरीका मुझे बहुत ही पसंद आया।
Very thankful to Santosh sir. He is really a very nice teacher.
अगर मैं संतोष सर के टीचिंग स्टाइल के बारे में बात करूँ तो आपको महसूस ही नहीं होगा कि आप वीडियो क्लासेस में बैठे हो, आप लाइव क्लासेस में बैठे हो।
Santosh sir has cleared all my doubts and he gives a very तगड़ा concept over accountancy.
Thanks to COC, my concepts are pretty clear, my doubts get clear right away, and I'm even able to score a good mark.
इसलिए मैं संतोष सर का दिल से थैंक यू सो मच कहना चाहता
आइए आप भी हमारे साथ ज्वाइन करें और सक्सेस के पाथ पे आप भी हमारे साथ अपने सपनों को पूरा करें। थैंक यू, थैंक यू बच्चों।